नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Layer 3 Education में। और आज का जो Practice सेट है देखिए नाइन नंबर का ही, यानी कि इससे पहले जो है आठ Practice सेट हो चुके हैं जो डेली आते हैं शाम को आपके सात बजे, है ना। और एक जानकारी और आप लोगों के लिए कि जो लोग टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं वो लॉगिन करिएगा टेस्ट सीरीज, है ना, test series dot layer three education dot com पर। यहाँ क्या होगा, यहाँ आपको मॉक टेस्ट अवेलेबल होंगे, फुल लेंथ मॉक टेस्ट मिलेंगे, यानी कि जैसे कि आप MPSI की तैयारी कर रहे हैं इस प्रकार से। तो अगर आप देखिए आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो वहाँ लॉगिन करिएगा और वहाँ पर जो है आपको MPSI की तैयारी कर रहे हैं तो आपको दो सौ नंबर का पूरा पेपर वहाँ पर अवेलेबल होगा। जैसी एग्जाम होती है सेम एग्जाम के जैसा आपको अवेलेबल हो जाएगा। लॉगिन करके देखिएगा, वहाँ पर अभी सेवेंटी परसेंट का ऑफ भी चल रहा है, आप चाहें तो लॉगिन करके देखिएगा, है ना। वहाँ फ्री मॉक टेस्ट भी अवेलेबल है, आप लगा कर देखिएगा। और एक और चीज़ कि जो लोग डेली आप वीडियो को देखते हैं उन सभी को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। निश्चित तौर पर आपको फ़ायदा जरूर पहुंचेगा। आज के प्रश्न भी बहुत शानदार हैं और कल जिन लोगों ने कमेंट किया था और वीडियो को शेयर किया था उन सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। अभी भी इस वीडियो को जो है थोड़ा सा इस लिंक को शेयर कर देना है अपने दोस्तों के साथ। पहला प्रश्न आप लोगों के सामने रखता हूं, जितने लोग आ गए हैं करने की कोशिश करिएगा। लिखा हुआ है कि एक व्यक्ति अपने धन का पचास प्रतिशत भाग अपने पुत्र को और तीस प्रतिशत भाग अपनी पुत्री को दे देता है। शेष राशि का अस्सी प्रतिशत भाग किसी ट्रस्ट को दे दिया जाता है। यदि अब उस व्यक्ति के पास सोलह हजार रुपये बचे हों तो प्रारंभ में उसके पास कितनी धनराशि, यानी कि उसकी जो है संपत्ति कितनी थी, वो आप लोगों को निकालना है। शुरुआत से हम इन प्रश्नों को करते आ रहे हैं, कोई भी समस्या इनमें नहीं आएगी। देखिएगा टोटल जो है आप किसी भी धनराशि का या किसी भी संपत्ति को या कोई भी संस्था कर्मचारी वगैरह कुछ भी हो आप मानते हैं हंड्रेड परसेंट। कितना मानते हैं? हंड्रेड परसेंट। अब उसने बोला कि पचास परसेंट तो दे दिया पुत्र को, ठीक है, अब बचा पचास, उस पचास में से भी तीस परसेंट शेष नहीं बोला है, उसने बोला कि तीस परसेंट डायरेक्ट, तो पचास दिया, पचास में से फिर तीस बचा, अब बचा है बीस परसेंट, अब तीस पुत्री को दे दिया, अब बचा है बीस परसेंट, उसने बोला कि शेष राशि का। अब बात होगी इस बीस की, इस शेष राशि में से अस्सी परसेंट यानी कि बीस का अस्सी परसेंट उसने जो है आपका किसको दे दिया, ट्रस्ट को। तो आप देखेंगे कि कितना बचा, दो आठ सोलह आपको दे दिया, तो बीस में से सोलह ट्रस्ट को दे दिया तो बचा आपका चार परसेंट, यानी कि ये जो चार परसेंट बचा है ये अब आपके सोलह हजार रुपये के बराबर है, यानी कि सोलह हजार के नीचे हम लिख देंगे कितना, चार परसेंट के बराबर, तो सोलह हजार के नीचे चार और इंटू कर दीजिएगा किसका, आपसे पूछा गया कि धनराशि, धनराशि आपकी सौ थी तो आप इंटू कर देंगे सौ का, तो चार से करेंगे चार चौक सोलह और चार हजार इंटू सोलह तो सोलह चौक कितना हो जाएगा, यहाँ पर दो जीरो, तो जहाँ पर आ जाएगा चार लाख, इसका आंसर आ जाएगा कितना आ जाएगा चार लाख, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर डी जो है वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार के प्रश्न अगर आते हैं तो इस तरीके से आप लोग करिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड है ना, करने की कोशिश करिएगा। लिखा हुआ है कि पाँच लीटर शहद में अस्सी प्रतिशत चीनी है। टोटल मिश्रण है पाँच लीटर, जिस शहद में अस्सी प्रतिशत चीनी है तो इस शहद में तीन लीटर जल मिला दिया जाए तो नए मिश्रण में चीनी का प्रतिशत कितना हो जाएगा? चालीस परसेंट हो जाएगा, पचास परसेंट हो जाएगा, साठ या पिचहत्तर परसेंट। करने की कोशिश करिएगा। जितने लोग आ चुके हैं सभी को आंसर देने की कोशिश करना है। और एक और चीज़, जो लोग कमेंट करते हैं स्कोर, उन सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही स्कोर कमेंट करते रहिएगा। एक से लगाकर पच्चीस तक क्वेश्चन है, एक से लगाकर पच्चीस नंबर डाल दीजिए। और अभी दो क्वेश्चन हो गए, तो पहला अगर राइट है तो राइट, फिर दूसरा राइट है, तो ऐसे करके एंड में आप स्कोर आप काउंट करिएगा और एंड में कमेंट ज़रूर करिएगा कि आप लोगों का स्कोर कितना रहा। चलिए अब इस प्रश्न पर आ जाते हैं। टोटल मात्रा आपकी पाँच लीटर है, कितनी है? तो देखिए ऐसे प्रश्नों में मैं क्या करता हूं कि टोटल जो मात्रा है उसको लिखता हूं, ये यहाँ पर पाँच लीटर लिख दिया। अब इस शहद में चीनी भी है और यहाँ जल भी है, तो आप देखिए चीनी और जल है। अब चीनी अस्सी परसेंट है, चीनी कितनी है? अस्सी परसेंट है, तो बीस परसेंट जल हो जाएगा। तो हम लोग बांट कर देखते हैं, आप पाँच का अस्सी परसेंट आप निकालेंगे तो देखिए अस्सी परसेंट बोले तो बीस चौक अस्सी, बीस पंजे सौ, पाँच से पाँच कैंसिल, यानी कि इस पाँच लीटर में से चार तो आपका चीनी है और एक आपका पानी है। अब आप लोग देखेंगे कि तीन लीटर जल मिला दिया गया, कितना मिला दिया गया? तीन लीटर। अब जल कौन सा वाला है? ये तो चीनी है और ये आपका जल है। अब एक लीटर आपका जल था, उसमें तीन लीटर और मिला दिया तो जल कितना हो गया? अब चार लीटर। चीनी में कुछ मिलाया क्या? नहीं मिलाया, यानी कि चीनी भी आपकी चार लीटर। तो आप देखते हैं कि अब चीनी का प्रतिशत कितना है, तो चीनी है चार और कुल मिश्रण कितना है, तो कुल आपका चार और चार मिलाकर आठ है और इंटू कर देना होगा आपको सौ से, तो चार दूनी आठ और दो से आपका आ जाएगा पचास परसेंट, यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो है वो आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिएगा, करने की कोशिश करिएगा। लिखा हुआ है कि 20 लीटर और 36 लीटर के दो मिश्रण हैं जिसमें अम्ल तथा जल का अनुपात तीन सात और सात पाँच है। तो दोनों मिश्रण को अगर इकट्ठा कर दिया जाए तो नए मिश्रण में अम्ल तथा जल का अनुपात क्या हो जाएगा? पच्चीस उनतीस हो जाएगा, नौ दस हो जाएगा, सत्ताईस उनतीस या सत्ताईस इकतीस। करने की कोशिश करिए, जितने लोग देख रहे हैं इस प्रश्न को पहले करने की आप लोग कोशिश करिए। दस सेकंड का हम टाइम रखते हैं, एक है ना, दो तीन, ऐसे करके आप दस तक गिनेंगे तब तक आपका हो जाना चाहिए। वैसे तो आसान प्रश्न है, है ना, आप लोग कर लीजिएगा, जितने लोग हैं करने की कोशिश ज़रूर करिएगा। चलिए हम लोग करने की कोशिश करते हैं। देखिए बीस लीटर और छत्तीस लीटर के दो मिश्रण हैं, तो मैं लिख लेता हूँ मिश्रण ए का नाम दे दिया ए है ना, और मिश्रण ए इसको नाम दे दिया बी। दो मिश्रण हो गए, इसकी मात्रा बीस लीटर है, यानी कि यहाँ पर लिख दिया मैंने बीस लीटर।
और इसकी मात्रा 36 लीटर है, यानी कि यहाँ पर लिख दिया मैंने 36 लीटर। अब इसके अंदर क्या क्या है, तो अम्ल और जल दोनों में है, यानी कि यहाँ पर अम्ल भी है और जल भी है, यहाँ पर भी अम्ल और जल दोनों है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, अम्ल और जल निकालना है, तो पहले वाले का रेशियो तीन सात है, यानी कि इस अम्ल में यहाँ तीन है और ये सात है। तो इसको बांटने की मैंने कोशिश की तो मैंने देखा कि 20 में तीन सात को बांटा तो तीन और सात मिला के दस, यानी कि एक रेशियो बराबर दो, तो दो तिया छः तो अम्ल हो गया इसमें, और इसमें दो सात चौदह जल हो गया, तो अम्ल इसका छः है और इसका चौदह जल है, ठीक है। अब इसको बांटा तो सात और पाँच के रेशो में बांटना है, यानी कि सात और यहाँ पाँच, तो इस छत्तीस को बांटा तो सात और पाँच मिलके हो गया बारह, और बारह तिया छत्तीस यानी एक रेशो बराबर तीन, तो तीनों सात तो इक्कीस ये हो गया और तीनों पाँचों पंद्रह ये हो गया, ठीक है। अब आप लोगों ने देखा कि यहाँ पर नए मिश्रण में अम्ल और जल का अनुपात बताना है, तो अम्ल अम्ल हम जोड़ रहे हैं तो छः और इक्कीस अम्ल है, तो इक्कीस और छः मिलकर कितना हो जाता है, तो सत्ताईस आपका अम्ल हो गया। अब रेशो बनाना है किससे, आपके जल से, तो जल चौदह और पंद्रह मिलके कितना हो जाएगा, चौदह और पंद्रह मिलके हो जाएगा उनतीस, उन्नीस नहीं उनतीस हो जाएगा, तो सत्ताईस रेशो उनतीस इसका आंसर आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी में है आपका। तो इस प्रकार के प्रश्न अगर आते हैं तो इस तरीके से कर लेना है। क्या किया हम लोगों ने, रेशो में बांटा और अम्ल अम्ल को जोड़ दिया और जल और जल को जोड़ दिया। इस प्रकार के प्रश्न अगर आए हैं तो इस तरीके से आप लोग करिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसी के साथ क्वेश्चन नंबर फोर देखिएगा, करने की कोशिश करिएगा। लिखा हुआ है कि रुपए तीन सौ के सौ सेब खरीदे गए, उनमें से चार सेब सड़े हुए थे, शेष को पचास रुपये प्रति दर्जन पर बेच दिया गया, तो कुल लाभ कितना है, पचास रुपये है या फिर एक सौ पच्चीस रुपये, एक सौ पचास रुपये या सौ रुपये। देखिए करने की कोशिश करिए, प्रश्न आपका इस प्रकार से है। देखिए ये यहाँ पर मैंने रख दिया है कि तीन सौ रुपये में सौ सेब खरीदे गए, उनमें से चार सेब सड़े हुए थे, शेष को पचास रुपये प्रति दर्जन पर बेच दिया और कुल लाभ कितना है। करने की कोशिश करते हैं तो मैं देखिए मैं करता हूं, मैंने देखा कि टोटल तीन सौ रुपये आपका क्रय मूल्य है, है ना। तीन सौ रुपये में चीज़ खरीद कर लाए, यानी कि तीन सौ रुपये से ज़्यादा अगर रुपये मिले तो आपका लाभ हो जाएगा, ठीक है। कितने सेब खरीद कर लाए, तो आप यहाँ लिखा हुआ है सौ सेब, यानी कि टोटल खरीद कर लाए सौ सेब खरीद कर लाए, यानी कि समझ लो ये सेब है, है ना, इस प्रकार से आपका सेब रहता है, है ना, यूं समझ लीजिए, ठीक है। ये सेब खरीद कर लाए, फिर लिखा हुआ है कि इनमें से चार सड़ गए, तो सौ में से अगर चार सड़ गए तो बचे कितने, तो आप बोलेंगे 96 बचे हुए हैं, ठीक है, 96 बचे हुए हैं। उसने बोला शेष को, यानी कि ये जो 96 बचे हैं, पचास रुपए प्रति दर्जन पर बेच दिया, यानी कि एक दर्जन के उसने लिए पचास रुपए। अभी 96 तो आपके सेब हैं, इनको दर्जन में कन्वर्ट करना है, तो मुझे पता है कि एक दर्जन बराबर होता कितना है, एक दर्जन बराबर होता है कोई भी बारह वस्तुएं, अब 12 वस्तुएं हैं तो 96 में कितने दर्जन हुए, तो आप देखते हैं बारह आठ छन्यू, यानी कि 8 दर्जन कुल मिलाकर सेब बन रहे हैं। कितने बन रहे हैं? 8 दर्जन। एक दर्जन के वो ले रहा है पचास रुपए, तो आठ दर्जन के कितने हो जाएंगे, तो पचास इंटू आठ करेंगे, आठ पंचो चालीस, तो चार सौ रुपये आपके मिल जाएंगे। कितने रुपए मिल जाएंगे? चार सौ रुपये। अभी खरीदा था आपने तीन सौ रुपये में, आपको मिल गए चार सौ रुपये, तो कितने रुपए का लाभ हुआ? तो सौ रुपये का लाभ होगा, जो कि ऑप्शन नंबर डी में है आपका। तो इस प्रकार के प्रश्न अगर आते हैं तो इस तरीके से आप लोग उनको करिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, क्वेश्चन नंबर फाइव देखिएगा, करने की कोशिश करिएगा। लिखा हुआ है कि एक व्यक्ति को अस्सी रुपए में नब्बे कलम बेचने से बीस प्रतिशत की हानि होती है। कितने परसेंट की? बीस परसेंट की। यदि बीस प्रतिशत का वह लाभ कमाना चाहता है तो नब्बे ही कलम बेचने के लिए विक्रय मूल्य क्या होना चाहिए? देखिए अब जो है यहाँ पर वो जो आपकी ट्रिक लगेगी, कल भी हम लोगों ने डिस्कस की थी, कल भी इसी तरीका का हमने प्रश्न किया था। ये आपका प्रश्न है लाभ हानि चैप्टर से, और आपकी जो ट्रिक लगेगी उसका नाम कल हमने सीखा था वरूला। क्या नाम ट्रिक थी? वरूला, यानी कि इसमें हमने सीखा था व से आपका था वस्तु, रू से आपका था रुपए और ला से आपका था लाभ, और यहाँ पर हानि रखते हैं। तो अभी इस ट्रिक में हम इसको जमाते हैं। देखिएगा लिखा हुआ है अस्सी रुपए, तो रुपए की जगह आप लिख दीजिएगा अस्सी रुपए। अब वस्तु की जगह नब्बे कलम आ जाएगा, नब्बे कलम यानी कि वस्तु में आप लोग लिखेंगे नब्बे कलम, और बीस प्रतिशत की हानि है। देखिए हानि क्या होता है, सौ में से आपको घटाकर लिखना होती है, लाभ में क्या होता है सौ में जोड़कर लिखना होता है। अभी बीस प्रतिशत की हानि है तो मुझे घटाकर लिखना होगा, यानी कि लिखना होगा अस्सी आपका लिखना होगा, बीस परसेंट की हानि यानी कि अस्सी, और बीस प्रतिशत का लाभ अब कमाना है। तो सेकंड इक्वेशन में बीस परसेंट का लाभ जोड़ेंगे तो हम लिखेंगे एक सौ बीस और आपकी नब्बे कलम यानी कि नब्बे की जगह नब्बे, और विक्रय मूल्य क्या होना चाहिए, तो आपका मूल्य चाहिए यानी कि रुपए चाहिए, ये वाली चीज। तो आप इसको लिखेंगे नब्बे इंटू एक्स इंटू अस्सी, तो यहाँ ऊपर लिख देंगे नब्बे इंटू एक्स, लिखने की जरूरत नहीं है, आप लिख दीजिएगा अस्सी, और आप नीचे लिखेंगे नब्बे इंटू अस्सी इंटू एक सौ बीस, तो नब्बे इंटू अस्सी इंटू एक सौ बीस आप लिखेंगे, है ना, ये चीज आप लिख देंगे। तो आपको देखिए यहाँ पर ज्ञात करने के लिए नब्बे नब्बे अस्सी अस्सी और नब्बे से नब्बे कट गया, तो आपका एक सौ बीस यहाँ पर आ रहा है, है ना। तो x की वैल्यू एक सौ बीस, तो विक्रय मूल्य क्या होना चाहिए एक सौ बीस, जो कि आपका दे नहीं रखा है, है ना। चलिए करने की कोशिश करते हैं, यहाँ कुछ ना कुछ मिस्टेक हुई है तो फिर से लिखते हैं वस्तु, रुपए और लाभ। देखिए अस्सी रुपए में नब्बे कलम बेचने से बीस परसेंट की हानि होती है, यानी कि आप यहाँ लिखेंगे अस्सी, ठीक है। उसके बाद बीस परसेंट का लाभ कमाना है तो यहाँ आप लिखेंगे एक सौ बीस और नब्बे कलम यानी कि यहाँ पर वस्तु में नब्बे ही लिखना पड़ेगा। विक्रय मूल्य क्या होना चाहिए तो आप यहाँ लिख देंगे एक्स, ठीक है।
अब यहाँ पर सेम उसी प्रकार से किया तो नब्बे इंटू अस्सी इंटू एक्स बराबर में आप लिखते हैं नब्बे इंटू अस्सी इंटू एक सौ बीस, तो नब्बे इंटू अस्सी इंटू एक सौ बीस, तो आपका नब्बे से अस्सी कट गया तो एक सौ बीस यहाँ ऑप्शन में नहीं है, तो आप एक और ऑप्शन बना लीजिए, एक सौ बीस इसका आंसर आ जाएगा। यानी कि विक्रय मूल्य अब जो है आपको अस्सी की जगह रखना होगा एक सौ बीस। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसी के साथ क्वेश्चन नंबर देखिएगा सिक्स वाला करने की कोशिश करिएगा। लिखा हुआ है कि ए और बी क्रमशः किसी कार्य को, यहाँ पर लिखा हुआ है ए और बी किसी कार्य को 45 और 40 दिन में पूरा करते हैं। दो लोग हैं, ए और बी किसी काम को 45 और 40 दिन में पूरा करते हैं। उन्होंने एक साथ काम करना शुरू किया, लेकिन कुछ दिनों के बाद ए ने काम छोड़ दिया, यानी कि कुछ दिनों तक तो उन्होंने साथ किया लेकिन बाद में ए काम छोड़कर चला गया। फिर आपको बताना है कि शेष कार्य को अगर बी ने 23 दिन में समाप्त कर लिया, यानी कि जो बचा हुआ काम था वो बी ने 23 दिनों में समाप्त कर लिया, तदनुसार ए ने वह कितने दिनों के बाद काम छोड़ा था? पाँच दिनों के बाद, छः दिनों के बाद, नौ दिनों के बाद या बारह दिनों के बाद। करने की कोशिश करते हैं, देखिएगा यहाँ पर हम करने की कोशिश करते हैं तो हमको शुरुआत से जैसे करते आ रहे हैं उसी प्रकार से करना है। तो देखिए यहाँ हम लिखेंगे ए, यहाँ हम लिखेंगे बी, यहाँ लिखा 45 दिन और यहाँ लिखा 40 दिन। अब इनका एलसीएम क्या हो जाएगा, तो 45 का डबल 90, 90 का 180 है ना, 180 का 360 है ना, 360 एलसीएम हो जाएगा। हाँ हो जाएगा। तो 360 हम लोगों ने एलसीएम ले लिया, कितना ले लिया 360। यही आपका टोटल वर्क रहता है, है ना। 360 क्या हो जाएगा, टोटल वर्क रह जाएगा, यानी कि इतनी चीजें बनानी है। यूं समझ लीजिए कि 360 मोबाइल बनवाने हैं, है ना, मोबाइल बनवा लीजिए 360, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए इसको 45 दिन लगते हैं, तो ये एक दिन में कितने बनाता होगा, तो 45 से भाग लगाया, 45 दूना 90 है ना, और आपका 180 यानी कि चार बार 45, हाँ चार बार, तो 180 का डबल यानी कि आठ बार, यानी कि इसको जो है आठ दिन लगते हैं, यानी कि आठ, ये आठ मोबाइल बनाता है एक दिन में। अब 40 के हिसाब से देखा तो ये नौ बनाता है, है ना, तो आठ और नौ एक दिन में बन रहे हैं, एक दिन में ये आठ बनाता है, एक दिन में ये नौ बनाता है, टोटल बनाने हैं 360, ठीक है। अब इन दोनों ने मिलकर एक साथ काम करना शुरू किया, लेकिन कुछ दिन बाद ये चला गया, ठीक है, वो चीज़ छोड़ दीजिए। लेकिन यहाँ एक काम की लाइन ये है कि शेष कार्य बी ने तेईस दिन में समाप्त कर लिया। अब बी की कैपेसिटी कितनी है, तो आप बोलेंगे बी एक दिन में नौ बनाता है, एक दिन में नौ बनाता है, और शेष काम कितना था वो हम निकालते हैं। तो तेईस दिनों तक कर लिया इन्होंने नौ के हिसाब से, तो कितना काम किया होगा, तो नौ तिया सत्ताईस का सात, हासिल लगा नौ, नौ दूनी अठारह और दो, यानी कि दो सौ सात इसने काम कर लिया आखिरी में, यानी कि ये 207 इस अकेले ने किया होगा। तो आप 360 में से 207 घटाएंगे तो आपको पता चलेगा कि इन दोनों ने सात कितना काम किया था। तो आप घटाएंगे तो 10 में से 7 गया तो 3, इधर बचा 5, 5 का 5, और इधर बचा कितना, 3 में एक सौ तिरपन, यानी कि इन दोनों ने मिलकर एक सौ तिरपन काम साथ में किया था। अब एक सौ तिरपन दोनों ने मिलकर किया था तो दोनों की कैपेसिटी कितनी, आठ और नौ मिलकर सत्रह, तो सत्रह की स्पीड से एक सौ तिरपन काम किया तो कितने दिन लगे होंगे, सत्रह नब्बे होता है एक सौ तिरपन, है ना, हाँ सत्रह नौ में, यानी कि इन दोनों ने मिलकर नौ दिनों तक सात काम किया था। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि एक सौ तिरपन काम इन दोनों ने साथ में किया तो सात और आठ और नौ की कैपेसिटी होगी सत्रह, सत्रह के हिसाब से नौ दिनों तक काम करेंगे तभी एक सौ तिरपन काम होगा, यानी कि ए जो है नौ दिनों के बाद काम छोड़कर गया था, तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसी के साथ क्वेश्चन नंबर देखिएगा सेवन वाला करने की कोशिश करिएगा। लिखा हुआ है कि यदि किसी वस्तु का क्रय मूल्य विक्रय मूल्य का 80% हो, यानी कि उस वस्तु का क्रय मूल्य जो है विक्रय मूल्य का 80% है, तो लाभ प्रतिशत कितना होगा? 20%, 25%, 80% या साढ़े बाईस परसेंट। जितने लोग देख रहे हैं इसको करने की कोशिश करिएगा और साथ साथ में स्कोर भी काउंट करते चलिएगा और एंड में सभी को स्कोर कमेंट करना है। चलिए अब इस वीडियो को थोड़ा सा शेयर भी कर देना है अपने दोस्तों के साथ, है ना, ताकि ये चीज़ हम लंबे समय तक कंटिन्यू कर पाएँ, अच्छे अच्छे क्वेश्चन डेली कर पाएँ। थोड़ा सा आप लोगों को आपकी तरफ से भी ये करना है। चलिए अब देखिए इस प्रश्न को करेंगे तो हम क्या कर रहे हैं कि वस्तु का क्रय मूल्य विक्रय मूल्य का अस्सी परसेंट है, तो विक्रय मूल्य मान लेता हूं मैं सौ, इसका अस्सी परसेंट बोले तो आपका अस्सी परसेंट यानी कि अस्सी, यानी कि अस्सी क्रय मूल्य हो गया, विक्रय मूल्य हो गया सौ। लाभ प्रतिशत कैसे निकालते हैं, तो लाभ प्रतिशत का फॉर्मूला होता है कि लाभ अपॉन में क्रय मूल्य और इंटू करना रहता है सौ का। अब देखिए अस्सी रुपए की चीज थी, सौ में बेची तो लाभ कितने का, तो आप बोलेंगे बीस का लाभ है, तो बीस परसेंट मत लगा देना, अभी आंसर लाना बाकी है। बीस लाभ है, क्रय मूल्य कितना है अस्सी है, नीचे लिखेंगे अस्सी और इंटू करना रहेगा सौ का, यहाँ कर देंगे सौ, बीस चौक अस्सी और चार से किया पच्चीस, यानी कि पच्चीस प्रतिशत का लाभ होगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में आपका आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार के प्रश्न अगर आते हैं तो इस तरीके से आप लोग करिएगा, बड़ा आसान है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसी के साथ क्वेश्चन नंबर एट देखिएगा, करने की कोशिश करिएगा। लिखा हुआ है कि एक वस्तु का क्रय मूल्य का 200 प्रतिशत लाभ होता है, यानी कि वस्तु के क्रय मूल्य का 230 परसेंट तो लाभ ही होता है, और यदि क्रय मूल्य में 50 प्रतिशत की वृद्धि कर दी जाए लेकिन विक्रय मूल्य जो आपका था वही रहता है, तो नया लाभ प्रतिशत क्या हो जाएगा आपका? 54.54 परसेंट, 80 परसेंट, 120 परसेंट, 150 परसेंट। करने की कोशिश करिएगा, क्या इसका आंसर होगा। देखिए हम लोग शुरुआत से करते हैं। मान लीजिए आपका क्रय मूल्य हम रखते हैं, यहाँ लिखेंगे हम क्रय मूल्य, यहाँ हम लिखेंगे विक्रय मूल्य। आप क्रय मूल्य अगर 100 मानते हैं, इसका 230 परसेंट, इसका 230 परसेंट कितना होगा 100 का 230 ही हो जाएगा, यानी कि इसमें 230 आप जोड़कर विक्रय लिखेंगे 330 रुपए। समझे आप, नहीं समझे तो देखिए 100 रुपए का 230 परसेंट आप निकालते हैं तो कितना आता है, 230 ही आता है। तो ये जो 230 है ये क्या है, ये लाभ है। तो लाभ इसमें जोड़ते हैं तभी तो विक्रय मूल्य आता है, यानी कि 100 की चीज पे 230 का लाभ लिया आपने तभी 330 में बेचा, ठीक है। अब ये हो गया पहली कंडीशन। अब दूसरी कंडीशन की ओर बढ़ते हैं, बिल्कुल धीरे आप करेंगे तो समझ में जल्दी आएगा। लिखा हुआ है कि यदि क्रय मूल्य में 50 परसेंट की वृद्धि कर दो। क्रय मूल्य कितना था भैया? 100 था। 50 परसेंट की वृद्धि करी तो क्रय मूल्य हो गया मेरा 150, है ना। और उसने क्या कहा कि विक्रय मूल्य स्थिर रहने दो, यानी कि विक्रय मूल्य 330 था तो इस कंडीशन में भी विक्रय मूल्य कितना रहने दो, 330 ही रहने दो। तो नया लाभ प्रतिशत क्या हो गया, तो पहले तो लाभ निकालेंगे, लाभ कितना हो जाएगा, 150 का डबल होता है 300 और 30 और ज़्यादा यानी कि 180 इसका लाभ हो रहा है, यानी कि यहाँ जो है अंतर 180 का हो रहा है। तो लाभ प्रतिशत कैसे निकालते हैं, लाभ ऊपर रखते हैं, यानी कि 180 को ऊपर रखेंगे, क्रय मूल्य नीचे रखते हैं। क्रय मूल्य अब 150 है तो नीचे रख देंगे 150 और इंटू कर देंगे 100 का परसेंट निकालना है तो, है ना। तो आप एक जीरो से काटते हैं एक जीरो, है ना, पंद्रह से आप लोग काटते हैं पंद्रह एकम पंद्रह, तीन बचा पंद्रह दूना तीस और ये एक जीरो, यानी कि 120 प्रतिशत का लाभ अब हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी में है आपका। तो इस प्रकार के प्रश्न अगर आते हैं तो आप इस तरीके से करिए, बिल्कुल आसानी से उसको समझ समझ के करेंगे तो निश्चित तौर पर आपको जो है क्वेश्चन आने लग जाएंगे। बस थोड़ी सी है क्वेश्चन की प्रैक्टिस आप ज़्यादा करेंगे तो आपको आसानी से बनने वो लग जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन देखिएगा, करने की कोशिश करिएगा। लिखा हुआ है कि एक दुकानदार एक टेबल को 20 प्रतिशत की छूट पर बेचकर 60 प्रतिशत का लाभ कमाता है। यदि वह उसी टेबल को 40 परसेंट की छूट पर बेचता है तो उसका नया लाभ प्रतिशत क्या होगा। अब इन क्वेश्चनों में होता क्या है कि आपको केवल एक चीज मानना रहती है, वो है आपकी सौ। उसको आप मान लीजिए तो आपका प्रश्न आपके हाथों में होगा। कैसे, जरा देखते हैं। कल भी हम लोगों ने अंकित मूल्य और छूट वाले प्रश्न किए थे। मान लीजिए आपका तीन चीजें होती है। क्या होती है तीन चीजें? एक तो क्रय मूल्य होता है, एक विक्रय मूल्य होता है और एक होता है अंकित मूल्य। ये तीनों चीजें होती हैं। अब यहाँ पर जो छूट दी जा रही है वो किस पे दी जाती है, छूट किस पे दी जाती है? तो आपको मैंने शुरुआत में सिखाया था कि छूट हमेशा अंकित मूल्य पे दी जाती है। मान लीजिए उस वस्तु की एमआरपी है सौ, कितनी है भैया? एमआरपी सौ है। इसका मतलब ये नहीं है कि वो चीज़ सौ रुपए की ही हो। आप दुकानदार हैं, आप चीज़ खरीद कर लाते हैं, उस पर एमआरपी लगाते हैं, अंकित मूल्य लगाते हैं, है ना। उस अंकित मूल्य पर आप लाभ भी कमाते हैं, उसी को हम देखेंगे। करने की कोशिश करिएगा। चलिए देखिएगा क्या लिखा हुआ था यहाँ पर, वापस से लिख देता हूँ। क्रय मूल्य, आपका विक्रय मूल्य और आपका अंकित मूल्य, ये यहाँ पर लिखा था। अब मैं मान रहा हूं कि अंकित मूल्य मेरा सौ है, कितना माना मैंने, सौ है। अब जो छूट दी जाती है वो किस पर दी जाती है, तो आप बोलेंगे अंकित मूल्य पर दी जाती है, तो बीस परसेंट की छूट दे दो, तो आप बोलोगे कि बीस परसेंट की छूट दी, यानी कि वो जो चीज़ है वो आपने अस्सी में बेची। कितने में बेची? अस्सी में बेची। बीस परसेंट की छूट इस पे दी तो वो चीज़ अस्सी में बेची, लेकिन आप अस्सी में बेचकर भी साठ प्रतिशत का लाभ कमा रहे हैं। कितने का लाभ कमा रहे हैं? साठ परसेंट का, यानी कि ये जो अस्सी है ये आपका कितने के बराबर हो जाएगा? देखिए सौ रुपए की चीज़ आप मानते हैं, उसमें साठ का लाभ कमा रहे हैं, वो चीज़ कितने में बेची होगी आपने? एक सौ साठ में। तो क्रय मूल्य निकालने के लिए मैंने क्या किया कि इस अस्सी के नीचे एक सौ साठ रखा और क्रय मूल्य निकाला सौ से, तो आपने किया अस्सी का डबल किया और दो से किया पचास, यानी कि वो चीज़ कितने रुपए की थी, पचास रुपए की थी। अब आप समझे होंगे कि खेल क्या चल रहा है। खेल ये चल रहा है कि कोई भी दुकानदार कोई भी चीज़ लाया पचास रुपए की, उसने उस पर लगाया कितना, आपका सौ रुपये लगाया और उस पर बीस परसेंट का डिस्काउंट दिया, यानी कि अस्सी में बेचा। तो देखिए अस्सी में बेचा तो पचास की चीज़ अस्सी में बेची तो तीस का लाभ हुआ। तीस हुआ किस पर, आपका इस पर पचास पे, तो तीस बटे पचास इंटू सौ करेंगे तो आपका साठ परसेंट का लाभ हो जाएगा। तो ये पहली कंडीशन में हम लोगों ने उसके क्रय मूल्य तक हम लोग चले गए कि आपका जो सामान खरीद कर लाए थे वो कितने रुपए का था, पचास रुपए का। अब आपका यदि वह टेबल पे चालीस परसेंट की छूट पर बेचता है, यानी कि अंकित मूल्य तो आपका सौ ही रखता है वो, है ना, पचास की चीज सौ में बेच रहा है, लेकिन अब पहले जो बीस परसेंट की छूट थी उसने वो छूट बढ़ाकर चालीस परसेंट कर दी, तो सौ पे चालीस परसेंट की छूट दी, तो अब सामान कितने में बेच रहा होगा, अब चालीस परसेंट छूट दी तो आपका साठ रुपए में सामान बेचता है, इसका चालीस परसेंट चालीस ही होता है और साठ रुपए में सामान बेचेगा, लेकिन आपका सामान कितने रुपए का था, पचास रुपए का था। अब पचास रुपए का सामान था, साठ रुपए में बेच रहा है तो लाभ कितने का कमाएगा, तो आप बोलेंगे लाभ कमाएगा दस रुपए का। लाभ प्रतिशत निकालना हो तो लाभ ऊपर है ना और नीचे क्रय मूल्य यानी कि नीचे पचास आ जाएगा और इंटू आप कर देंगे सौ से, तो दस इंटू पाँच पचास और पाँच से करेंगे तो बीस आपका आ जाएगा, तो बीस परसेंट का लाभ उसको हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर ए में आपका स्थित है। तो इस प्रकार के प्रश्न अगर आते हैं तो आप इस तरीके से करिएगा, निश्चित तौर पर आपसे ये प्रश्न बनने लग जाएंगे, बस थोड़ी सी आपकी समझ डेवलप हो जाएगी, फिर कोई समस्या नहीं है। वैसे बहुत सारे मित्र ऐसे हैं जिनको ये आते भी होंगे, बहुत अच्छी बात है। और एक और चीज़ के वीडियो को थोड़ा सा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करिएगा, है ना, और जो शेयर करे इस वीडियो को वो कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा, है ना, मैं पर्सनली उसको रिप्लाई भी करूंगा, है ना, कि जो लोग कमेंट कर रहे हैं उन सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। तो कमेंट करके ज़रा बताइएगा कि हाँ मैंने इस पे शेयर किया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन नंबर देखिएगा आपका टेन वाला, करने की कोशिश करिएगा। एक विद्यार्थी को किसी संख्या को पाँच बटा तीन से गुणा करने को कहा गया, ठीक है साहब, लेकिन उसने उस संख्या को तीन बटा पाँच से गुणा कर दिया। पाँच बटा तीन से तो कहा था लेकिन तीन बटा पाँच से कर दिया, तो परिकलन में यानी कि जितना आंसर आया उसमें त्रुटि का प्रतिशत कितना, यानी कि उसका जो एरर आया वो एरर परसेंटेज में कितना ज़्यादा या कम है। अब करने की कोशिश करते हैं। देखिए इस प्रश्न को आप लोग पहले प्रयास करिए, करने की कोशिश करिए। जब आप लोग करते हैं और जब समझ में नहीं आता है तो देखिए दोहरा प्रयास उस प्रश्न को आपके दिमाग में पक्का बना देगा, ये मेरा गारंटी है, है ना। क्यों? क्योंकि आप एक बार उस प्रश्न को करेंगे, जब नहीं आएगा तो आप उसकी तह तक तो पहुंच चुके होंगे कि यहाँ तक इस प्रश्न को आ गया है, ये ये चीज़ दे रखी है, ये ये चीज़ हासिल करनी है, तो ये पूरा एनालिसिस आपका इस प्रश्न पर रहेगा और जब मैं तुरंत समझाऊंगा तुरंत आपको समझ में आ जाएगा। तो पहली कोशिश आप ज़रूर दीजिएगा। अब इस प्रश्न को करते हैं। अब एक संख्या है जो पाँच बटा तीन से गुणा करने को आया, तीन बटा पाँच से कर दिया, तो यहाँ पर आपको पाँच तीन तीन पाँच दिख ही रहा है, पाँच तीन तीन पाँच दिख ही रहा है। यानी कि मैं संख्या अगर लूँ तो मान लीजिए पाँच या पंद्रह अगर संख्या ले लूँ, क्या ले लूँ, कि संख्या मेरी पंद्रह थी, है ना। अब पंद्रह को, अब संख्या पंद्रह क्यों ली, क्योंकि इसमें भी पाँच तीन है, इसमें भी पाँच तीन है, यानी कि आपका आसानी से कट जाएगा। पाँच तीन का आपकी संख्या ले ली पंद्रह, ताकि आसानी से कट जाए। तो उसने कहा था कि इस संख्या को पाँच बटा तीन से गुणा कर, तो अगर मान लीजिए पाँच बटा तीन से गुणा करता तो आंसर कितना आता, तो आंसर आप देखेंगे तीनों पाँचों पंद्रह और पाँचों पाँचों पच्चीस, यानी कि आंसर वास्तव में आना कितना था, पच्चीस आना था। ये आप लोगों को समझ में आ चुका है कि संख्या मान ली पंद्रह, उसको पाँच बटा तीन से गुणा किया तो पच्चीस आंसर आना था, लेकिन उसने इस संख्या को क्या किया, पंद्रह को क्या किया, पाँच बटा तीन से गुणा ना करके किससे किया, तीन बटे पाँच से किया। तो आप भी तीन बटे पाँच से करके देखो, पाँच से किया, पाँच तिया पंद्रह, तो तीन तिया नौ, तो आपकी जो संख्या आंसर आया वो नौ आया, यानी कि पच्चीस आंसर आना था, आया आपका नौ आंसर। कितना कम आया, तो आप लोगों ने देखा कि पच्चीस में से नौ घटाया तो कितने की कमी रही, तो सोलह की कमी रही। कितने की कमी रही, पच्चीस में से नौ घटाया तो पंद्रह में से नौ गया छः, है ना, इधर बचा एक, तो सोलह की कमी रही। ये जो कमी हुई ये किस पर हुई, ये कमी हुई आपके पच्चीस पर, तो नीचे आपका आ जाएगा पच्चीस, और परसेंटेज पूछा है तो इंटू आप कर देंगे सौ का, पच्चीस चौक सौ करेंगे आपका सोलह चौक चौंसठ, यानी कि चौंसठ परसेंट की त्रुटि है, यानी कि आपका sixty four percent option number D जो है वो आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार के प्रश्न अगर आते हैं तो इस तरीके से करिएगा, कोई भी समस्या नहीं आएगी, बड़ा आसान है, हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। बस रेगुलर आप सात बजे वाली क्लास रेगुलर अटेंड करिएगा, उससे आपको निश्चित तौर पर फायदा पहुंचेगा। और डेली जो अटेंड कर रहे हैं उन सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, है ना। सभी मित्र अटेंड करते हैं, डेली देखते भी हैं, बहुत अच्छी बात है, और वीडियो को शेयर भी करते हैं, उन सभी को भी बहुत बहुत धन्यवाद। आगे बढ़ते हैं, इसी के साथ क्वेश्चन नंबर इलेवन की ओर चलते हैं। देखिएगा लिखा हुआ है कि एक विद्यालय में छात्रों की संख्या 660 थी, यानी कि छात्र कितने थे टोटल 660 थे, उसमें लड़कों और लड़कियों का अनुपात तेरह नौ था। कुछ दिनों बाद क्या हुआ, तीस लड़कियां और विद्यालय में आ गई, चलो ये तो बढ़िया बात है, और कुछ लड़के चले गए, कोई दिक्कत नहीं। चलो तदनुसार लड़के और लड़कियों का अनुपात छः पाँच हो गया, अतः विद्यालय से जाने वाले लड़कों की संख्या कितनी थी, जाने वाले ओ जाने वाले, अब निकालो है ना कि कितने हैं जाने वाले। अब करने की कोशिश करते हैं तो देखिए टोटल संख्या में लिखता हूं कि 660 संख्या टोटल थी, इसमें लड़के भी हैं और लड़कियां भी हैं। मान लीजिए ये लड़के है ना और ये आपकी लड़कियां, लड़कियां अभी रुको हैप्पी कट है, ये देखो ये सब लड़कियां हो गई। अब रेशो बना लेते हैं, इनका रेशो तेरह है और इसका रेशो नौ है, तो तेरह और नौ के रेशो में मैं बांटता हूं तो 660 के नीचे मैंने लिखा तेरह और नौ को जोड़कर, तो तेरह दस तेईस, तेईस में कम किया बाईस, तो एक रेशो बराबर आया मेरा बाईस तिया छाछठ यानी कि तीस, तो तेरह इंटू तीस करा तेरह तिया उनचालीस यानी कि तीन सौ नब्बे लड़के थे और तीस इंटू नब्बे नौ तिया सत्ताईस यानी कि दो सौ सत्तर लड़कियां थी। अब मैंने निकाल लिया कि जो छह सौ साठ थे उसमें तीन सौ नब्बे तो लड़के थे और दो सौ सत्तर लड़कियां थी, ये मेरा निकल के आ गया। अब क्या हुआ, अब उसने बोला कि तीस लड़कियां विद्यालय में आ गई तो दो सौ सत्तर तो थी ही सही, तीस और आ गई तो अब लड़कियां कितनी हो गई, तो दो सौ सत्तर में तीस जोड़ी तो तीन सौ हो गई और कुछ लड़के चले गए जो पता नहीं है मुझे, लेकिन उससे एक चीज़ हुई कि रेशियो छः पाँच हो गया लड़कों और लड़कियों में, यानी कि लड़कों का रेशियो हो गया छः और लड़कियों का हो गया पाँच, तो छः पाँच रेशियो हो गया। और नए रेशियो में मेरा तीन सौ जो है, ये तीन सौ लड़कियां हैं, नए रेशियो में कितने के बराबर हैं, पाँच के बराबर, तो मुझे लड़के निकालना है तो इंटू कर दूंगा छः का। तो मैंने देखा पाँच से किया पाँच छंग तीस, साठ आया, साठ इंटू छः किया छः छः छत्तीस, यानी कि लड़के अब तीन सौ साठ हैं। तो भैया पहले तीन सौ नब्बे लड़के थे, अब तीन सौ साठ हो गए, तो कितने गए, तो आपके गए कितने, आपके तीस लड़के गए, तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा, कोई भी समस्या नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, क्वेश्चन नंबर देखिएगा ट्वेल्व वाला, करने की कोशिश करिएगा। लिखा हुआ है कि एक विद्यालय के छह सौ विद्यार्थियों में लड़कों की औसत आयु बारह वर्ष है और लड़कियों की औसत आयु ग्यारह वर्ष है तथा कुल विद्यार्थियों की औसत आयु ग्यारह वर्ष और नौ महीने हैं, तदनुसार विद्यार्थियों में लड़कियों की संख्या कितनी होगी। करने की कोशिश करिए। देखिए ऐसे प्रश्नों को करने के लिए आपको एक मेथड का सहारा लेना होगा जिसको हम एलिगेशन के नाम से जानते हैं। एलिगेशन वाली मेथड से क्या होगा कि ये प्रश्न बड़ा आसान हो जाएगा, इससे आपको रेशो मिल जाएगा कि लड़कों का रेशो कितना है और लड़कियों का रेशो कितना है, उससे बांट कर आसानी से आप निकाल लेंगे। तो देखिए उसके लिए क्या करना होता है, लड़कों का रेशो आप लिखेंगे बारह वर्ष दिया हुआ है तो यहाँ लिख दीजिएगा बारह। अब यहाँ पर दिया हुआ है लड़कियों का ग्यारह वर्ष तो यहाँ लिख दीजिएगा ग्यारह वर्ष। अब जो दिया हुआ है वो लिख देंगे ग्यारह वर्ष नौ महीने, तो इसको ग्यारह वर्ष लिख दीजिए और नौ महीने को थोड़ा सा छोटा करके लिख दीजिए। अब इनमें जो अंतर होगा वो कितना होगा, तो देखिए ये ग्यारह वर्ष और नौ महीने, ये बारह वर्ष, देखिए ग्यारह वर्ष ने नौ महीने ऊपर हैं, यानी कि बारह वर्ष में कितने कम हैं, तो तीन महीने कम है, तो यहाँ लिख देंगे हम तीन, है ना। यहाँ हम कितना लिख देंगे, तीन महीने का अंतर है इनके बीच में। और यहाँ कितना अंतर है, तो देखिए ग्यारह और ग्यारह नौ महीने, यानी कि नौ महीने का अंतर है, तो नौ और तीन का रेशो आप बनाएंगे तो तीन तिया नौ और तीन एकम तीन, यानी कि तीन रेशो एक, यानी कि थ्री रेशो वन में आपका बढ़ जाएगा। अब छह सौ को जो है थ्री रेशो वन में आप बांटेंगे तो थ्री और वन को लिखेंगे चार, और यहाँ पर कर देंगे इंटू किसका करेंगे, लड़कियों की पूछा, लड़कियों की संख्या ग्यारह थी तो ये वाला रेशो लड़कियों का है वन हो जाएगा, यानी कि चार से आप बांटेंगे तो चार एकम चार, दो बचा चार पाँच बीस, है ना, और एक जीरो, यानी कि 150 इसका आंसर आ जाएगा। लड़कियों की संख्या कितनी थी, तो लड़कियों की संख्या आपकी ये थी। इस प्रकार से करिएगा, बड़ा आसान रहेगा, इस तरीके से आप लोग निकाल लेंगे। अगला प्रश्न हम देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखने की कोशिश करिए, करने की कोशिश करिए, स्कोर ज़रूर कमेंट करते चलिएगा। ये प्रश्न बड़ा ही शानदार है, ये प्रश्न आपके एग्जामों में आते भी हैं, पिछले वीडियोस में हमने किए भी हैं। लिखा हुआ है कि किसी बक्से में 180 रुपए के एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्के के रूप में रखे हुए हैं, जिनका अनुपात दो तीन चार है, तो पचास पैसे वाले सिक्कों की संख्या कितनी होगी? साठ होगी, एक सौ बीस होगी, एक सौ पचास होगी या एक सौ अस्सी होगी? करने की कोशिश करिएगा। तो देखिए, इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, आपको करने का तरीका वही, देखिए हमको सबसे पहले लिखना होगा कि किस किस के सिक्के हैं, तो लिखेंगे एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्के हैं। अब आपने देखा कि ये पचास पैसे है, ये पच्चीस पैसे, तो एक रुपए को भी हम लिख सकते हैं सौ पैसे। क्या लिख सकते हैं? सौ पैसे। अब रुपए कितने हैं? एक सौ अस्सी रुपए, तो एक सौ अस्सी रुपए को भी पैसे में कन्वर्ट करना होगा, तो दो जीरो आप लगा देंगे, तो एक और दो जीरो आपने पैसे की लगा दी, तो अट्ठारह हजार पैसे हो गए एक सौ अस्सी रुपए में। अब इनका अनुपात इनके नीचे लिखेंगे, दो तीन चार अनुपात है, तो यहाँ लिखेंगे दो, यहाँ लिखेंगे तीन और यहाँ लिख देंगे चार। इसको क्या करेंगे, इसको इंटू करेंगे, तो देखिए सौ का डबल आएगा दो सौ, पचास का तीन गुना डेढ़ सौ और पच्चीस का सौ। तो आप सभी को जोड़ते हैं तो इसके नीचे लिखना होगा दो सौ और तीन सौ और चार सौ, साढ़े चार सौ, यानी कि नीचे आ जाएगा साढ़े चार सौ और इंटू आप कर दीजिएगा पचास पैसे वाले सिक्के, तो पचास पैसे वाले सिक्के कितने हैं, तीन है, तो इंटू कर दीजिएगा तीन का। एक जीरो से काटी आपने एक जीरो और तीन से काटा तीन एकम तीन, यहाँ बचा एक, तीनों पाँचों पंद्रह, और पंद्रह से अठारह सौ को काटा तो पंद्रह एकम पंद्रह, तीन बचा पंद्रह दूना तीस, एक सौ बीस, यानी कि आपके पचास पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी थी, एक सौ बीस थी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो है वो आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसी के साथ क्वेश्चन नंबर देखिएगा आपका फोर्टीन वाला करने की कोशिश करिए। लिखा हुआ है कि एक पिता और उनके पुत्र की वर्तमान आयु का योग साठ वर्ष है। यदि छह वर्ष पूर्व पिता की आयु पुत्र की आयु की पांच गुना थी तो छह वर्ष बाद पुत्र की आयु क्या हो जाएगी, बारह वर्ष हो जाएगी, चौदह वर्ष हो जाएगी या फिर सो अठारह या बीस। करने की कोशिश करते देखिए इस प्रश्न को करने का तरीका मेरा क्या रहेगा, जो आप शुरुआत से करते आ रहे हैं, तो यहाँ लिखेंगे पिता और नहीं पिता, अच्छा पुत्र, चलो ठीक है पुत्र लिख दो, पिता और नहीं पिता वो अलग बात हो गई है ना, कि पीते हो क्या, हाँ मंगा लीजिए थोड़ा, कि नहीं पूछ रहे हैं पीते हो कि नहीं पीते हो, ठीक है। चलो अब इस बात पर आ जाते हैं प्रश्न पर। तो देखिए यहाँ लिखा हुआ है कि पुत्र की वर्तमान आयु पिता की वर्तमान आयु साठ वर्ष है, तो देखिए मैं जीरो लिखता हूँ और इन दोनों के सामने कर देता हूँ साठ की, भैया दोनों की उम्र मिलाकर कितनी है, साठ वर्ष है, ठीक है। अब मैं चलता हूँ छः वर्ष पूर्व, यानी कि माइनस छः। यहाँ अनुपात कितना है कि पुत्र की आयु पिता की आयु की पुत्र की आयु से पांच गुना थी, यानी कि पिताजी पांच तो पुत्र हो जाएगा एक, है ना, ये वाला हो जाएगा। अब मैंने आपको सिखा रखा है कि जब आपकी उम्र दी हो और रेशो दिया हो तो मैंने आपको एक लाइन सिखाई थी कि उम्र को हमेशा रेशो के पास ले जाया जाता है, उम्र को हमेशा रेशो के पास ले जाते हैं। तो उम्र को रेशो के पास ले जाना है, यानी कि ऊपर ले जाना होगा, पिछले आपके छः साल पहले ले जाना होगा। तो छः साल पहले ले जाएंगे तो छः साल माइनस कर देंगे, लेकिन छः साल में कर देता, लेकिन मेरे को करना पड़ेंगे बारह साल। छः साल तो इसकी घटेगी, छः साल इसकी घटेगी, तो बारह आप माइनस करेंगे तो यहाँ उम्र आ जाएगी अड़तालीस वर्ष। कितनी आ जाएगी दोनों की टोटल? अड़तालीस वर्ष आ जाएगी। बारह माइनस किया तो अड़तालीस वर्ष इन दोनों की है, तो पाँच और छः मिलाकर अड़तालीस है, तो एक रेशो बराबर कितना होगा, छः आठ अड़तालीस, यानी कि पुत्र की उम्र हो गई आठ वर्ष। कितनी हो गई? आठ वर्ष। लेकिन उसने छः वर्ष बाद पूछी है तो पहले तो वर्तमान में लाओ, तो छः वर्ष जोड़ेंगे तो आठ और छः चौदह वर्ष। यहाँ पर चौदह वर्ष आंसर नहीं होगा। क्यों नहीं होगा कि चौदह तो वर्तमान में है, लेकिन छः वर्ष बाद पूछी है, तो ये जो छः वर्ष बाद होता है हमेशा वर्तमान के बाद होता है, तो आपको छः जोड़ना पड़ेगा, यानी कि इसका आंसर बीस हो जाएगा। अगर आपका चौदह आया है तो गलत है, इसका आंसर बीस होगा। ऑप्शन नंबर डी जो है वो आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। तो छः वर्ष बाद पूछा है तो यहाँ डायरेक्ट में आठ में छः जोड़कर आप इसको आंसर मत समझिएगा, ये तो आप वर्तमान में लेकर आए और छः साल बाद पूछा है, है ना, अभी वर्तमान में साठ थी लेकिन छः साल बाद पूछा है तो इसकी हो जाएगी कितनी, चौदह और छः जोड़ेंगे तो बीस इसका आंसर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर डी जो है वो आप लोगों का करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसी के साथ क्वेश्चन नंबर देखिएगा फिफ्टीन वाला करने की कोशिश करिएगा। लिखा हुआ है कि किसी धन का साधारण ब्याज की दर से दस वर्ष का मिश्रण नहीं, मिश्र धन होगा। यहाँ पर मिश्र धन समझिएगा, है ना, मिश्र धन सात सत्ताईस सौ रुपये तथा बीस साल का मिश्र धन उनचालीस सौ रुपये है, तो ब्याज की दर क्या होगी? आपको ब्याज की दर बताना है। देखिए इन प्रश्नों को करने का तरीका मेरा क्या रहता है, मैं निकालता हूं कि भैया साधारण ब्याज तो हर साल एक जैसा लगता है, साधारण ब्याज ब्याज की बात ही यही है कि हर साल एक समान लगता है, यानी कि एक साल पचास रुपये लग रहे हैं तो आने वाले पचास सालों तक या सौ सालों तक भी पचास रुपये ही लगेंगे। आप देखिए यहाँ दस वर्ष का मिश्र धन दिया है, यानी कि दस वर्ष में वह राशि हो जाती है सत्ताईस सौ रुपये, टू सेवन डबल जीरो, ठीक है साहब। अब बीस साल में वही राशि हो जाती है कितनी, तीन हजार नौ सौ रुपये। तो मैं देखता हूं कि यहाँ दस सालों में ब्याज कितना लगा, तो मैंने इनका अंतर देखा तो इनका अंतर आया कितना, दस, बीस में से दस गया तो आपका दस, दस वर्ष में कितना ब्याज लगा, तो मैं देखूंगा दस वर्ष में कितना ब्याज लगा। यहाँ पर मैं लिखता हूँ दस वर्ष, ठीक है, और अंतर यहाँ पर देखता हूँ जीरो जीरो और इस नौ में से ये सात गया तो यहाँ बचा दो, है ना, और इस तीन में से गया तो बारह सौ रुपये का ब्याज लगा दस सालों में। कितने सालों में, दस सालों में बारह सौ रुपये का ब्याज लगा। तो इन दस सालों में ये जो सत्ताईस सौ रुपये हैं इस सत्ताईस सौ रुपये में क्या बारह सौ रुपये ब्याज है क्या? तो आप बोलेंगे हाँ, इस सत्ताईस सौ में बारह सौ रुपये तो ब्याज है। तो मूलधन कितना हो जाएगा? तो मूलधन आप निकाल लेंगे, तो मूलधन निकालेंगे जीरो जीरो, सात में से दो गया पाँच और यहाँ दो में से एक गया, यानी कि पंद्रह सौ रुपये मूलधन था। मूलधन कितना था? पंद्रह सौ रुपये और बारह सौ रुपये ब्याज लगा तभी सत्ताईस सौ रुपये। तो आप निकाल सकते हैं रेट कैसे आप निकालेंगे? साधारण ब्याज बराबर आप लिखते हैं, आ, लिखेंगे आप ब्याज की जगह लिख दीजिए आप बारह सौ रुपये का ब्याज है, या फिर आप कर लीजिए बारह सौ रुपये की जगह लिख दीजिए, या फिर साधारण ब्याज की जगह बारह सौ रुपये लिखा और मूलधन की जगह आप अब लिखेंगे पंद्रह सौ रुपये लिखा। अब आप पंद्रह सौ रुपये लिखते ही यहाँ पर इंटू करेंगे कितने साल का ये ब्याज कितने साल का था, दस साल का, और रेट निकालना है तो आर कर दीजिए और बटे कर देंगे आप सौ, है ना। तो आप दो जीरो से आपने पंद्रह सौ की दो जीरो काटी और एक जीरो से काटी एक जीरो और पंद्रह से भाग लगाया पंद्रह आठ एक सौ बीस, यानी कि आठ परसेंट की रेट थी। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। तो बड़ा आसान है वैसे तो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको क्या करना होगा, अंतर लेना होगा। तो दस साल में आपने देखा बारह सौ रुपये का ब्याज लग रहा है, तो इस सत्ताईस सौ में से भी बारह सौ घटाए तो पंद्रह सौ रुपये आपका ब्याज आ गया, पंद्रह सौ रुपये आपका मूलधन आ गया। तो मूलधन की जगह पंद्रह सौ लिखा, ब्याज की जगह बारह सौ और समय लिखा आप लोगों ने दस साल और उससे रेट निकाली कि आठ परसेंट की रेट है आपकी। चलिए आगे बढ़ते हैं इसी के साथ क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखिएगा, करने की कोशिश करिएगा। लिखा हुआ है कि कोई धनराशि साधारण ब्याज की दर से छः वर्षों में तीन गुना हो जाती है तो आठ गुना होने में कितना वर्ष लगेगा? बयालीस वर्ष, पैंतीस वर्ष, चौबीस वर्ष या इक्कीस वर्ष। इस प्रश्न को भी मैं कैसे करूंगा, तो मेरा वही तरीका, इसकी ट्रिक भी है, पता नहीं क्या टी माइनस वन टू नहीं है। ये ट्रिकें क्या होती है कि आपकी एग्जाम में जाकर आप भूल जाते हैं जब आप सबको करवाई जाती है। मान लीजिए अभी मैं ट्रिक बता दूं और ये क्वेश्चन करवाऊं तो दो सेकंड भी नहीं लगेंगे इसको आंसर लाने में, पर वो सेकंड दो नहीं लग रहे हैं, मतलब वो आंसर भी आपका, ये जो क्वेश्चन भी है दो दिन से ज़्यादा याद नहीं रहेगा। लेकिन आपको जो है बेसिक से अगर आप करते हैं तो बेसिक से करेंगे। चलिए कैसे करेंगे, तो देखिए मैंने लिखा कि छः वर्षों में तीन गुना हो गया। तो देखिए तीन गुना होने का अर्थ क्या होता है, जैसे कि मान लीजिए सौ रुपये की राशि है तो वो छः वर्षों में तीन सौ रुपये देना पड़ रहे हैं। तो आप समझ सकते हैं कि सौ रुपये की राशि में तीन सौ रुपये हो रहा है, तो ये जो दो सौ रुपये बड़े हैं ये क्या है, ये ब्याज है। इससे क्या होगा, इससे आप लोग जो है रेट निकाल पाओगे, है ना। तो आप रेट निकाल लो। रेट कैसे निकालोगे, तो भैया साधारण ब्याज बराबर क्या होता है, तो साधारण ब्याज बराबर दो सौ आप लोगों ने लिखा है ना। देखिए मैं यहाँ पर अब एक बार लिख देता हूँ, सौ का राशि हो गई तीन सौ, कितने वर्षों में, छः वर्षों में। तो आप साधारण ब्याज की जगह लिख लिए साधारण ब्याज, मूलधन आपने सौ मान रखा है तो मूलधन आप लिखेंगे सौ, और रेट आप निकालना है और समय कितना था भैया, छः वर्ष था, तो यहाँ लिख देंगे छः वर्ष और बटे आप कर देंगे सौ। तो आप देखते हैं कि आप सौ से काटा सौ और ये जो छः है ये यहाँ नीचे आया है ना, तो रेट आपकी आ गई दो सौ बटे छः, या फिर इसको काट के सौ बटे तीन भी लिख सकते हो, या फिर आप इसको काट के देखोगे तो तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंट रेट आ गई। कितने आ गई, साढ़े तैंतीस रेट आ गई। अब इसी रेट से होगा क्या कि आपकी रेट आप लिख दो कि साढ़े तैंतीस परसेंट रेट है, ये निकाल ली। उसके बाद क्या करना है कि आठ गुना कितने वर्षों में हो जाएगी, तो आठ गुना होने का अर्थ कितना है कि सौ की राशि आठ सौ हो गई, यानी कि ब्याज कितना लगा, तो ब्याज सात सौ लगा। तो आप देखेंगे कि यहाँ पर आप लिखेंगे ब्याज की जगह सात सौ रुपये, मूलधन की जगह सौ रुपये, और आपका टाइम कितना है वो तो निकालना है, लेकिन रेट आप निकाल सकते हैं कि कितनी, तैंतीस सही एक बटा तीन, तो इसको लिख सकते हैं एक बटा तीन, कितना लिख सकते हैं एक बटा तीन, और इंटू हो जाएगा आपका टाइम इंटू हो जाएगा, है ना। तो तैंतीस परसेंट रेट का ही सौ लिखते थे नीचे, तो वो उसकी जगह एक बटा तीन लिख दिया आपने। तो आप सौ से आप काट सकते हैं यहाँ दो जीरो, और तीन से करेंगे तीन ऊपर जाएगा तो इंटू हो जाएगा तीन सौ तो इक्कीस, यानी कि इक्कीस सालों में जो है वह राशि आपकी आठ गुना हो जाएगी इस प्रकार से। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो आप लोगों का राइट हो जाएगा। देखिए ये मेथड आपको लॉन्ग लग सकता है, ये जो मेथड है ये लॉन्ग लग सकता है, लेकिन ये है बेसिक। क्या है, बिल्कुल बेसिक है। इस बेसिक से आप करेंगे तो इससे बड़े-बड़े प्रश्न भी आपके सोल्व हो जाएंगे। देखिए मैं आपको ट्रिक भी बता सकता हूं कि टी माइनस वन करके बटे ये लिख के उससे हो जाएगा, लेकिन वो ज़्यादा समय तक याद नहीं रहेगी। ये बेसिक जो है साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुणित दर गुणित समय बटे सौ, ये हमेशा आपको याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन करने की कोशिश करिएगा। लिखा हुआ है कि एक चिड़ियाघर में कबूतर और खरगोश है और सिर गिनने पर उनकी संख्या सत्तर है और उनकी पैर गिनने पर संख्या दो सौ दस है, तो खरगोश की संख्या बताओ। ये प्रश्न फेवरेट है व्यापम के। आपने कभी ग्रुप फोर वगैरह जो लोग देख रहे हैं, इन्होंने कभी ग्रुप फोर या ग्रुप टू की एग्जाम दी हो, मत्स्य निरीक्षक या फिर अकाउंटेंट ऑफिसर की, तो उसका दो सौ नंबर का पेपर होता है, तो उसमें जो मैथ्स आती है वो इस लेवल की आती है, है ना। तो उसमें इस तरीके के प्रश्न आते हैं, आप लोग करिएगा। वैसे तो आप लोगों को सिखा रखा है, आसानी से हो जाएगा। देखिए मैं आपको करने की तरकीब बताता हूँ। आप भी कोई भी जानवर ले लीजिए, कोई भी इंसान ले लीजिए, उसके सिर कितने होते हैं, तो एक होता है, यानी कि जानवर टोटल कितने हो जाएंगे, सत्तर हो जाएंगे। मान लीजिए मैं कबूतर की बात करूं, कबूतर को मानता हूं एक्स और खरगोश को मानता हूं वाई, तो इसको हो जाएगा, इन दोनों की संख्या मिलाकर हो जाएगी सत्तर। कितनी हो जाएगी भैया, सत्तर है। यहाँ तक कोई समस्या, कोई समस्या नहीं। मान लीजिए कबूतर के होते हैं, मानना क्या है, वास्तव में होते भी हैं, दो पेड़ होते हैं। कितने पेड़ होते हैं, तो इस कबूतर की जगह मैं लिख सकता हूँ टू एक्स, तो ये हो गए कबूतर के पेड़। खरगोश के होते हैं चार पेड़, तो इसको लिखूंगा फोर वाई, और ये मिलाकर ये इसके पेड़ हो गए कबूतर के, ये खरगोश के, और सब मिलाकर दो सौ दस है, तो यहाँ लिख दूंगा दो सौ दस। अब आप देख रहे हैं कि ये इक्वेशन और ये इक्वेशन में एक्स इक्वल करना हो तो इस पूरी इक्वेशन में टू का इंटू कर दूंगा तो इक्वल हो जाएगा। तो टू का इंटू किया तो ये बना टू एक्स, फिर वाई में हुआ तो ये बना टू वाई, और फिर सत्तर में हुआ तो सत्तर का डबल एक सौ चालीस हो गया। अब आप इसको कैंसिल भी कर सकते हैं, माइनस माइनस माइनस, तो टू एक्स और टू एक्स खत्म, और फोर वाई में से टू वाई गया तो टू वाई बराबर दो सौ दस में से एक सौ चालीस गया तो सत्तर, और वाई बराबर आ गया आपका पैंतीस। तो वाई क्या माना था, खरगोश, खरगोश की संख्या हो गई पैंतीस, खरगोश की संख्या ही बतानी थी, तो इसका आंसर आ जाएगा पैंतीस, यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो है वो आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसी के साथ क्वेश्चन नंबर देखिएगा एटीन वाला करने की कोशिश करिएगा। लिखा हुआ है कि ए तथा बी में सात चार और छः पाँच के अनुपात में दूध तथा पानी के दो मिश्रण हैं। यदि इन दोनों मिश्रणों को मिलाने पर एक नया मिश्रण सी बनाया जाता है तो सी में दूध तथा पानी का अनुपात ज्ञात करना है। तेरह एक होगा आपका, एक नौ होगा, तेरह नौ होगा या नौ तेरह होगा। करने की कोशिश करते हैं। देखिए सात और चार <clears throat> कोई भी ए आपका मिश्रण है जिसमें दूध पानी सात चार के अनुपात में है, तो दूध और पानी यहाँ हम लिखते हैं सात और चार, कितना लिखा, सेवन रेशो फोर लिखा। अब सेवन रेशो फोर लिखा यानी कि मैं दूध की बात करूं तो दूध हो गया सात बटे तेरह, क्यों सात बटे ग्यारह, सॉरी सात बटे ग्यारह, सात चार ग्यारह होता है। और पानी की मैं बात करूं तो ये हो जाएगा चार बटे ग्यारह, ये बात हो गई, ठीक है। अब दूसरे मिश्रण की बात करूं तो इसमें भी दूध और पानी है जो कि अनुपात में है छः पाँच के, तो इसमें अगर दूध की बात करूं तो ये हो जाएगा छः बटे ग्यारह, छः पाँच ग्यारह ही होता है, और पानी हो जाएगा पाँच बटे ग्यारह, यानी कि सभी का हर समान है। तो आप इसको दूध और दूध को जोड़ेंगे क्योंकि नए मिश्रण में दूध और दूध मिलेगा, तो सात और छः कितना हो जाएगा, छः सात तेरह, यानी कि दूध तो हो गया तेरह, पानी को जोड़ेंगे तो चार और पाँच मिलके हो गया नौ, तो तेरह और नौ इसका आंसर आ जाएगा जो कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। <clears throat> इनको डायरेक्ट इसलिए जोड़ दिया क्योंकि इसके बटे में भी ग्यारह है और इसके बटे में भी ग्यारह है, तो ग्यारह से ग्यारह कैंसिल, यानी कि सात और छः मिलके तेरह, और इसके बटे में भी ग्यारह और इसके बटे में भी ग्यारह, यानी कि चार और पाँच मिलके नौ। अगर अलग अलग होता तो उसको आपको भिन्न की तरह जोड़ना पड़ता और आंसर लाना पड़ता। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखिएगा, करने की कोशिश करिएगा। नाव और धारा, आज जो है, एक मिनट, आज जो है आपका ये चैप्टर बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। कैसे ये चैप्टर क्लियर बिल्कुल हो जाएगा? क्योंकि आज मैं इसकी ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं इस प्रश्न की कि आपको ये चैप्टर बिल्कुल आपके दिमाग में क्लियर हो जाएगा, कभी भी गलत नहीं होगा। चलिए अब मैं इसको थोड़ा सा आपको पहले तो स्पीड बता देता हूं, आपको एक ट्रिक बताऊंगा, इस ट्रिक से हो जाएगा, ट्रिक नहीं है बिल्कुल बेसिक है ये, है ना। ये हो जाएगा, इस ट्रिक को बोलते हैं, मेरे ट्रिक का नाम है त्रिशूल। क्या नाम है इस ट्रिक का? त्रिशूल। अब इस त्रिशूल से ऐसे हो जाएगा कि यहाँ जो आएगा वो आएगा धारा के विपरीत चाल, यहाँ इस इस त्रिशूल की एक धार पर जो बनेगा ये विपरीत चाल बनेगी।
और ये धारा के यहाँ पर बनेगी अनुकूल चाल। क्या बनेगी? अनुकूल, यानी कि धारा की आप विपरीत जा रहे हैं तो यहाँ चाल लिखना पड़ेगी और अनुकूल जा रहे हैं तो यहाँ चाल लिखना पड़ेगी। और यहाँ जो चाल आएगी ये आएगी शांत जल में नाव की चाल, यहाँ आएगी शांत जल में नाव की चाल और यहाँ आएगी धारा की चाल, धारा की चाल। अब ये चीज़ आप नोट कर लीजिए, इससे सारे क्वेश्चन आपके बन जाएंगे। कैसे? अब मैं जैसे देखूं कि धारा की दिशा में, धारा की दिशा मतलब अनुकूल वाली चाल। अब होता क्या है कि यहाँ जो आती है इसको और इसको जोड़ने पर, यहाँ पर विपरीत और अनुकूल को जोड़ने पर जोड़कर बटे दो कर दो, इन दोनों को जोड़कर बटे आप दो कर दो तो शांत जल की आ जाएगी। और विपरीत की दी हो और धारा की आप जोड़ लेंगे तो शांत जल के। अभी क्वेश्चन करेंगे तो समझ में आएगा। जैसे कि मान लो इस प्रश्न को आप देखोगे कि 25 किलोमीटर जाने में 5 घंटे लगते हैं, तो आप स्पीड बता सकते हो क्या? स्पीड बता, बता सकते हो कैसे? स्पीड बराबर डिस्टेंस यानी कि 25 अपॉन टाइम यानी कि 5, तो 5 से 5 काटा तो आपकी जो स्पीड आई वो कितनी आ गई, पाँचों पाँचों पच्चीस, यानी कि 5 स्पीड आ गई किसकी, आपकी धारा की दिशा में, यानी कि अनुकूल, यानी कि यहाँ पर इस तीर के यहाँ इस अनुकूल की जगह आपकी, आपकी चाल आ गई कितनी, 5, यानी कि अनुकूल की जगह आप लिख सकते हो 5 आपकी चाल आ गई। ठीक है, उतनी ही दूरी यानी कि 25 को ही वापस आने में 5 गुना समय अधिक लगता है। 5 गुना समय यानी कि अब 5 घंटे ले रही थी, 5 गुना अधिक समय यानी कि 25 घंटे, यानी कि 25 चलने में 25 घंटे लग रहे हैं, यानी कि स्पीड कितनी हो गई, केवल 1 हो गई। तो यहाँ विपरीत दिशा में स्पीड उसकी हो गई 1 हो गई, कितनी हो गई, यहाँ अनुकूल में तो 5 है और विपरीत में 1 है। ऐसा क्यों रहता है? क्योंकि जैसे कि ये मान लीजिए धारा इधर बह रही है और इसी साइड नाव चलेगी तो ज़्यादा होगी, यानी कि अनुकूल में हमेशा स्पीड ज़्यादा होती है। और इस धारा के विपरीत जाना हो, यानी कि आपका विपरीत जाना हो तो क्या होगा, स्पीड कम रहेगी, क्योंकि धारा इधर बह रही है, आप उधर जा रहे हैं तो स्पीड कम रहेगी। तो इसकी स्पीड आ गई 1, इसकी आ गई 5। तो आप देखेंगे यदि धारा की चाल 2 हो, अगर ये नहीं भी दे होती तो शांत जल के आप निकाल लेते। कैसे निकालते, मैंने आपको बताया था कि 1 और 5 को जोड़ोगे तो आएगा 6 और बटे आप 2 कर दोगे तो शांत जल की चाल कितनी आ गई 3, तो यहाँ 3 आंसर आ जाएगा। और वैसे भी इसने 2 दे रखी है, 2 किसकी चाल दी है, धारा की, तो आप यहाँ लिखेंगे 2। तो इनका कनेक्शन क्या बेटा, 1 और 2 जोड़ा तो कितना आ गया 3, फिर 3 और 2 जोड़ा तो आपका आ गया 5। तो इस तरीके से यह प्रश्न होता है। ये त्रिशूल वाली ट्रिक है, यहाँ पर विपरीत रखना है, यहाँ पर अनुकूल रखना है। मान लो धारा की नी भी देता तो आप क्या करते, इसको और इसको जोड़ते और बटे 2 कर दे तो शांत जल की आ जाती। अब ये प्रश्न अगर आप लोगों को समझ में आ गया है तो ऐसे ही प्रश्न मैंने अगला भी लिया है, आप लोगों को वो प्रश्न करने पर समझ में आ जाएगा कि धारा और नाव वाला चैप्टर जो आप v माइनस यू और u माइनस वी पता नहीं क्या लगाते थे ना, वो सब टेंशन ही खत्म। अगला प्रश्न आप लोग देखोगे तो समझ पाओगे कि हम लोगों ने क्या सीखा है। अगला प्रश्न आप देखो, लिखा हुआ है कि एक नाव धारा की दिशा में चौवालीस, धारा की दिशा बोला है, ध्यान रखिएगा कहाँ आएगा। धारा की दिशा में चौवालीस किलोमीटर जाने में चार घंटे लगाता है और धारा के विपरीत तीस किलोमीटर, क्या लिखा हुआ है, एक मिनट, तीस किलोमीटर जाने में दस घंटे लगते हैं। तो यदि धारा की चाल पाँच चार किलोमीटर बनता है तो नाव शांत जल में नाव की चाल ज्ञात करो। तो देखिए वही आप लोगों की ट्रिक अपनी कौन सी वाली, आपकी त्रिशूल वाली, कौन सी, तो आप लिखेंगे त्रिशूल वाली ट्रिक में मैंने क्या सिखा रखा है कि त्रिशूल वाली ट्रिक में ये त्रिशूल इस प्रकार से बना देंगे, ये यहाँ पर आपको विपरीत वाली चाल लिखना है ऊपर, यहाँ अनुकूल वाली, और यहाँ पर जो आएगा वो आएगा शांत जल में नाव, और यहाँ आ जाएगी धारा। तो आप इसको डायरेक्ट भी कर सकते हो। अब यहाँ पर मैंने बनाया ये आपका त्रिशूल इस प्रकार से। अब जो जो दिया है, अब चौवालीस किलोमीटर जाने में चार घंटे लगते हैं, तो आप स्पीड निकाल सकते हो क्या? स्पीड निकाल सकते हो क्योंकि डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है, तो स्पीड बराबर डिस्टेंस, डिस्टेंस कितनी चौवालीस, घंटे कितने चार, तो आपने चार से काटा तो कितने लग गए, चार में ग्यारह आ गया, यानी कि आपकी धारा की दिशा में जाने में, यानी कि धारा की दिशा कौन सी है, अनुकूल, यानी कि यहाँ पर स्पीड आ गई आपकी ग्यारह, ठीक है। अब उसने बोला कि धारा के विपरीत, यानी कि यहाँ पर आएगी, यहाँ कितना तीस किलोमीटर जाने में दस घंटे, तो स्पीड क्या हो गई, स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो तीस बटे दस यानी कि तीन, यानी कि ये आपकी आ गई तीन, है ना। तो पता चल गया कि ये तीन है, ये ग्यारह है, तो बड़ा आसान हो जाएगा। एक और काम दे रखा है, वैसे इसने चार दे रखा है, तो यहाँ आपकी धारा की चाल यहाँ आती है, तो यहाँ चार लिख देंगे। तो आप इसको जोड़ के भी लिख सकते हैं, तीन और चार मिला के कितना होता है सात। और मान लो ये नहीं दिया हो, मान लो ये नहीं दिया हो, तो आप इसको भी जोड़ के कर सकते हैं। तीन और ग्यारह को जोड़ा कितना आया चौदह, चौदह को बटे दो किया तो आपका आ गया सात, इससे आ जाएगा तो सात किलोमीटर प्रति घंटा इसका आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से प्रश्न अगर आए तो इस तरीके से आप लोग कर सकते हैं। अगर ये प्रश्न अगर समझ में आ रहा है और ट्रिक समझ में आ रही है तो वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाइएगा और शेयर ज़रूर करिएगा। वैसे भी अभी एक दो प्रश्न और मैं लूंगा इसके, अगला प्रश्न आप लोग देखो, समझ में आएगा निश्चित तौर पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये जो ट्रिक है कितनी कामगर है और हर जगह लग जाती है। प्रश्न लिखा हुआ है कि एक नाव धारा की दिशा में यानी कि अनुकूल 24 किलोमीटर दो घंटे में स्पीड कितनी हो गई, 24 किलोमीटर दो घंटे में, यानी कि स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो 24 बटे दो यानी कि 12 स्पीड हो गई। तो मेरे को ये चीज़ जरूर याद रखना है कि आपका जो त्रिशूल है, त्रिशूल में यहाँ आता है विपरीत, यहाँ आता है उसी की दिशा में, और यहाँ आता है शांत जल में, और यहाँ आता है धारा की, है ना, ये ध्यान रखना है बस। अब यहाँ मैं त्रिशूल बना देता हूँ, जो दिया है वो लिख देता हूँ। जैसे कि यहाँ दिया है कि 24 किलोमीटर की दूरी दो घंटे में, तो स्पीड हो गई 12, और किसकी है ये, धारा की दिशा में यानी कि अनुकूल, यानी कि यहाँ पर लिखना होगा मुझे 12, ठीक है। फिर उसके बाद बोलता है कि धारा के विपरीत 8 किलोमीटर, धारा के विपरीत 8 किलोमीटर 4 घंटे में, तो स्पीड क्या हो गई, स्पीड हो गई डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो आठ बटे चार यानी कि दो स्पीड हो गई, कहाँ विपरीत, तो ऊपर लिख दिया।
तो धारा का वेग कितना है? तो धारा का वेग यानी कि ये यहाँ पर बताना है। तो यहाँ पर बताने के लिए मुझे क्या करना होगा, पहले ये निकालना होगा कि यहाँ कितना होगा। तो ये निकालने के लिए आप क्या करते हैं कि दो और बारह को जोड़ा चौदह, है ना, चौदह ही होगा, चौदह बटे दो किया तो यहाँ आ गया सात। तो अब यहाँ सात आ गया तो ये आप निकाल सकते हो कि धारा की, मैंने आपको सिखा रखा है कि इस दो में आप जोड़ोगे तो सात आएगा, तो क्या जोड़ोगे, तो दो में आप जोड़ दोगे पाँच, तो इसका आंसर आ जाएगा पाँच किलोमीटर प्रति घंटा। अगर शांत जल में पूछता तो सात आ जाता, लेकिन धारा की गति पूछिए, धारा की, तो धारा की गति ये यहाँ आती है तो पाँच इसका आंसर आ जाएगा। है कि नहीं शानदार ट्रिक? ईमानदारी से बताओ, ये जो चैप्टर है अगर इस तरीके से करोगे तो निश्चित तौर पर आपको एक सेकंड में आंसर आ जाएगा। और आप v माइनस you न you minus we पता नहीं क्या कब जोड़ना क्या घटाना, और ये त्रिशूल वाली ट्रिक से आपका आसानी से बन जाएगा। अगर आपको समझ में आ रहा है, वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक ज़रूर करिएगा और शेयर ज़रूर करिएगा यार। ऐसे ही मज़ेदार चीज़ें हम सीखते रहेंगे डेली, है ना। बस आप लोगों को थोड़ा सा शेयर वगैरह करना रहेगा, आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगला प्रश्न आप लोग देखिएगा, और अगला प्रश्न आप लोगों को ही करना है। अगला प्रश्न जो है आप लोगों को ही करना है, नाव धारा वाला। अब आप लोगों को कोई भी समस्या नहीं आएगी जहां तक मुझे पता है। लिखा हुआ है कि एक नाव की धारा दिशा में 21 किलोमीटर दूरी तीन घंटे में, तो धारा की दिशा में मतलब समझ जाइएगा कहाँ लिखना है, है ना। और धारा के विरुद्ध यानी कि ये कहाँ लिखना है, इतनी ही दूरी का मतलब होता है 21 किलोमीटर को सात घंटे में, यानी कि स्पीड कितनी हो जाएगी वो आप लोगों को पता है। तो शांत जल में नाव की चाल, शांत जल यानी कि बिल्कुल बीच वाला, त्रिशूल के बीच वाली वैल्यू आपको निकालनी है। अब आप लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, मुझे पता है जहां तक आप लोगों का आंसर आ भी गया होगा। जितने लोग देख रहे हैं ईमानदारी से पेन कॉपी लेकर करके बैठते हैं उन लोगों का निश्चित तौर पे सिलेक्शन होगा, मैं ऐसा मानता हूं। आप लोगों की मेहनत रंग लाएगी। चलिए अब यहाँ पर बना देते हैं, जैसा हम त्रिशूल बनाते हैं उस प्रकार से बना दिया। ये यहाँ जो वैल्यू है विपरीत वाली आएगी, तो उसने बोला विपरीत, और यहाँ आएगी अनुकूल यानी कि धारा की दिशा। तो धारा की दिशा में 21 किलोमीटर तीन घंटे में, तो भैया स्पीड क्या रही होगी, तो आप बोलेंगे स्पीड बराबर डिस्टेंस यानी कि 21 अपॉन टाइम यानी कि तीन, तो तीनों सातों इक्कीस यानी कि सात स्पीड आ गई, जो कि धारा की दिशा में है इसलिए मैंने यहाँ लिखा। अब विपरीत वाली ये यहाँ लिखूंगा ऊपर, विपरीत विरुद्ध में क्या हो रहा है कि 21 की ही दूरी वह सात घंटे में तय कर रहा है, तो स्पीड क्या रही होगी सात या इक्कीस, यानी कि यहाँ स्पीड आ गई तीन। अब यहाँ पर कोई समस्या ही नहीं है, मैंने आपको सिखा रखा है कि ये शांत जल का अगर निकालना है तो शांत जल का ये यहाँ आता है, और ये कैसे आता है तो इसको और इसको प्लस करो यानी कि सात और तीन मिला के दस और बटे कर दो दो, तो दो से करोगे दो पंजे दस, यानी कि यहाँ पे आ जाएगा पाँच, यानी कि इसका आंसर आ जाएगा option number A. Option number A आपका फाइव किलोमीटर पर आवर इसका आंसर आ जाएगा। और मैं आपसे पूछूं कि यहाँ शांत जल की जगह यहाँ पूछ ले कि धारा का वेग कितना है, क्या पूछ ले, धारा का वेग, तो भी आप लोग बता दोगे क्या? हाँ आप बता दोगे, क्योंकि तीन में क्या जोड़ो के पाँच आ जाए, तो आप बोलोगे यहाँ दो आ जाएगा, कि तीन में दो जोड़ो तो पाँच आ जाए और पाँच में दो जोड़ो तो सात आ जाए, यानी कि धारा का वेग भी पूछ ले तो आप बता दोगे। अब आप लोगों को कमेंट करके बताना है कि ईमानदारी से ये ट्रिक आप लोगों को कैसी लगी और कुछ सीखा है नया आप लोगों ने, तो कमेंट ज़रूर करिएगा कि वीडियो कैसा लगा और कितना हेल्पफुल रहा आपके ये नाव और धारा वाला चैप्टर सीखने में, ये कितना हेल्पफुल रहा ज़रूर मुझे बताइएगा, है ना। आपके कमेंट करने से क्या थोड़ा उत्साह मिलता है, तो आप इतना तो कर ही सकते हो यार, है ना। देखा मैं जहाँ वीडियो बना रहा हूँ, अगर मैं आपको बता दूँ कि मैं कहाँ बैठ कर वीडियो बना रहा हूँ तो आप लोग समझ सकते हैं। मैं पूरा आपको बता दूँ, मैं पूरा पसीने में ऐसा हो जाता हूँ बिल्कुल तरबतर जहाँ मैं बैठ के बना रहा हूँ, ताकि आवाज़ ना आए। थोड़ा स्टोर रूम है ये समझ सकते हैं आप, है ना। <laughs> मेरे आसपास ऐसी चीज़ें पड़ी हैं, बिल्कुल कबाड़ पड़ा है, कबाड़ के बीच में बैठ के बनाता हूँ, ठीक है। घर है, अब क्या करो यार। चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखिएगा, करने की कोशिश करिएगा। अब ये प्रश्न आप लोगों के लिए कोई बड़ी बात नहीं है, मुझे जहाँ तक लगता है ये प्रश्न आप लोग बिल्कुल कर लेंगे। लिखा हुआ है कि एक नाव अनुकूल दिशा में, अनुकूल का मतलब समझिएगा कि उसी दिशा में, धारा की ही दिशा में, साठ किलोमीटर जाने में पाँच घंटे, तो आप स्पीड निकाल सकते हो क्या? आप स्पीड निकाल सकते हो डिस्टेंस अपॉन टाइम से, है ना। और वापस आने में उसे दस घंटे, वापस भी कितना आएगा, साठ किलोमीटर गया तो आएगा भी साठ किलोमीटर। तो शांत जल में नाव की चाल बताओ, नौ बारह छः पंद्रह, आप बता सकते हो, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। चलिए करने की कोशिश करते हैं। आपका बनाया आप लोगों ने त्रिशूल, आपको पता है कि यहाँ आएगा अनुकूल, है ना, और यहाँ आएगा ऊपर विपरीत। तो मैं शुरुआत करता हूँ यहाँ पर कि 60 किलोमीटर पाँच घंटे में तो स्पीड निकालना है, तो 60 आपकी डिस्टेंस है और टाइम है पाँच, तो स्पीड निकल के आ जाएगी 12, यानी कि अनुकूल दिशा में 12 है तो यहाँ निकाल लीजिए 12। और विपरीत दिशा वाली ऊपर आती है तो 60 ही किलोमीटर को वापस आने में 10 घंटे लग जाते हैं, यानी कि 10 से किया तो 6, यानी कि ये स्पीड आ गई आपकी 6। अब आपको शांत जल निकालना है, ये यहाँ निकालना है, तो ये निकालने के लिए आप क्या करते हैं, बड़ा आसान है कि 6 और 12 को जोड़ते हैं, यानी कि 12 और 6 18 आ जाता है, और 18 को कर देते हैं 2 से तो आपका आ जाएगा 9, तो यहाँ पर आ जाएगा 9 किलोमीटर प्रति घंटा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। बड़ा ही आसान वाला चैप्टर हो जाएगा केवल इस ट्रिक के माध्यम से। अदरवाइज आप v माइनस यू, पता नहीं u माइनस we करते हैं, बटे दो करते हैं, कब जोड़ते हैं कब घटाते हैं, ये टेंशन ही खत्म आपकी। आज के बाद इस त्रिशूल से आपके सारे प्रश्न बन जाएंगे नाव और धारा वाले चैप्टर के। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 24 देखिएगा। लिखा हुआ है कि एक व्यक्ति शांत जल में उसकी चाल 10 किलोमीटर पर, तो शांत जल कहाँ लिखते हैं ये आपको ध्यान रखना। और धारा की चाल आपकी 2 किलोमीटर प्रति घंटा है, तो 36 किलोमीटर की दूरी जाते व आने में कितना समय लग जाएगा। ये थोड़ा सा प्रश्न रिवर्स जरूर है, लेकिन आप लोग कर लेंगे। 6 घंटे, 7.5 घंटे, 8 घंटे या 9 घंटे, तो करने की कोशिश करते हैं। देखिए हम लोग क्या करेंगे, जो हम लिखते हैं जो हम करते हैं वो आप लोगों को पता होना चाहिए कि त्रिशूल में क्या-क्या चीज़ें होती है। तो त्रिशूल में मैंने 3-4 चीज़ें सिखा रखी है कि यहाँ पर विपरीत होता है, है ना, यहाँ पर अनुकूल होता है, यहाँ पर शांत जल में, और यहाँ होता है धारा। ठीक है, तो जैसा इसने दिया है वैसा मैं लिखने की कोशिश भी करता हूँ। देखिए इसने बोला है कि व्यक्ति की शांत जल में, तो शांत कहाँ है, ये यहाँ, तो इसकी चाल 10 किलोमीटर प्रति घंटा है, तो यहाँ लिख दूंगा मैं 10। ठीक है साहब। अब धारा की चाल यानी कि धारा कहाँ, यहाँ, तो कितनी है, 2 है, यहाँ लिख दूंगा। तो मैंने आपको सिखा रखा था कि ये जो थी इसमें ये 2 जोड़ने पर ये 10 आता है, तो क्या होगी कि इसमें 2 जोड़कर 10 ले आऊँ तो आप बोलेंगे कि 8 ये स्पीड रहेगी, तभी आप 2 जोड़ेंगे तो 10 आ जाएगा, और 10 में क्या 2 जोड़ूँ तो यहाँ कितना आ जाएगा, तो 12 आ जाएगा। तो वही बात हो गई कि 12 और 8 जोड़ा तो आप बटे 20, 20 में 2 किया तो 10 आ गया, तो यानी कि ये स्पीड आ गई, विपरीत में आ गई आपकी 8 किलोमीटर प्रति घंटा और अनुकूल में आ गई आपकी 12 किलोमीटर प्रति घंटा। तो आप देखेंगे कि आपको चलना है 36 किलोमीटर, तो 36 किलोमीटर आप अगर विपरीत जाते हैं तो 8 से आप भाग लगाएंगे, तो 8 से भाग लगाया 8 चौक 32, है ना, यहाँ 4 बजे आठ पंच चालीस, यानी कि साढ़े चार घंटे ये। और आप बोल रहे हैं कि आपको जाने और आने में, यानी कि आने में भी आपको 12 की स्पीड से आना पड़ेगा, तो 12 की स्पीड से 36 को पार करने में कितना समय लगेगा, बारह तिया छत्तीस, तो साढ़े चार घंटे ये और 3 घंटे ये, तो साढ़े चार और 3 कितना हो गया, साढ़े सात घंटे, जो कि ऑप्शन नंबर बी में आपकी स्थित है। तो इस प्रकार के प्रश्न अगर आते हैं तो इस तरीके से आप लोग कर लेंगे। मुझे लगता है कि ये वाला चैप्टर अब आपकी कोई सी बुक आपके पास अवेलेबल हो तो उससे आप करके देखना, ये ट्रिक लगाना। मैं बो-, बोलता हूँ कि सारे क्वेश्चन आपके बन जाएंगे और भविष्य में आपको कोई भी तकलीफ इस चैप्टर में तो निश्चित ही नहीं आएगी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर देखिएगा आपका 25 वाला करने की कोशिश करिएगा। एक प्रश्न और है लास्ट, ये आपका 25, और आपको स्कोर कमेंट करना है और वीडियो बताना है कि आज आपको वीडियो कैसा लगा, कुछ नया सीखा हो तो कमेंट जरूर करना यार, है ना। चलो, 3 मित्रों की वर्तमान आयु 5 6 7 के अनुपात में है। 4 साल पहले उनकी आयु का अनुपात योगफल सॉरी 42 था, तो उनकी वर्तमान आयु क्या है। देखिए अब मैं क्या करता हूँ, 3 मित्र मान लेता हूँ ए बी और सी। 4 वर्ष पहले दे रखा है, वर्तमान यानी कि 0 की मैं बात करूँ तो इनका जो, अ, अनुपात है 5 6 7 है, और 4 साल पहले की बात करूँ तो इनकी आयु का टोटल कितना है, 42 वर्ष है, 42 वर्ष है। ठीक है, अब मैंने बोला था कि उम्र को हमेशा रेशो के पास ले जाया जाता है, ये बात आपको सिखा रखी है। तो उम्र को आप रेशो के पास लाओगे यानी कि नीचे लाओगे, तो नीचे कितना लाओगे, तो 4 साल लाओगे, लेकिन 4 साल एक आदमी की है, 3 लोग हैं तो 4 तिया 12 आपको जोड़ना पड़ेगा। तो 42 में आप 12 जोड़ते हैं तो 2 और 2 4 है ना, और 4 और 1 5 यानी कि 54 हो जाएगा। तो 54 जो है इन सभी की उम्र है, और सभी की उम्र है यानी कि 5 6 और 7 और जोड़ लेंगे तो कितना आ जाएगा, पाँच तिया पंद्रह और एक सोलह और दो अट्ठारह, अट्ठारह आ जाएगा नीचे, तो अट्ठारह तिया चौपन हो जाएगा, यानी कि एक रेशो बराबर तीन आया तो इसकी उम्र हो जाएगी पंद्रह, इसकी हो जाएगी तीन छः अट्ठारह और इसकी हो जाएगी तीनों सातों इक्कीस, तो पंद्रह अट्ठारह इक्कीस इसका आंसर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर सी जो है वो आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो आज के 25 प्रश्न इस प्रकार से कंप्लीट होते हैं। भविष्य में कोशिश करूंगा कि आपके लिए और प्रश्न लाता रहूं, रीजनिंग के भी लाऊंगा। आज थोड़ा सा मेरे को ये चैप्टर थोड़ा सा सिखाना था आपका, तो मैंने ये प्रश्न ज़्यादा ले लिए। अगर आपको समझ में आया हो, अच्छा लगा हो तो लाइक बटन प्रेस करिएगा और नया कुछ सीखा हो तो कमेंट ज़रूर करिएगा और वीडियो को शेयर करिएगा। मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। आप लोगों को ऐसे ही देखते रहिएगा। जो लोग डेली कमेंट करते हैं उनको तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही देखते रहिएगा। निश्चित तौर का, तौर पर मैं आप लोगों के लिए कुछ अच्छा कर सकूं, ऐसा ही मेरी कोशिश रहेगी। मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में कल शाम को सात बजे, देखना मत भूलिएगा। मिलेंगे हम सात बजे, तब तक के लिए अलविदा। ऐसे ही देखते रहिएगा। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।